सलाम मेरी यजीज पंको अच फिर से लेट होगी मैं sorry for that लेकिन आज का टॉपिक ना बहुत जादा ज़रूरी है पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी डैम बनो मुल्क बचाओ और मेरी नॉलेज में यह है कि वो वीडियो वाटसैप पर काफी घुमी थी एवन हमारे अपने आ और इमरान खान ने अपील किया है कि ओवरसीज पाकिस्तानी भी फंड्स दें और बहुत सारे लोगों ने अपने ख़सानों का मुझ खोल दी है मलिक रियास ने 50 मिलियन रुपे सिल्मान रियास ने 10 मिलियन रुपे और शाहिद खान ने 10 मिलियन डॉलर्स देने का ऐलान कि और भी बहुत सारे बड़े बड़े नام हैं जिन्होंने बहुत सारी इमांट डूनेट की है ताके टैम्स के लिए जल्दी से जल्दी फंड्स अकटे हो सकें। पाकिसान में रहने वाल इवाम तो अल्रेडी डॉनेशन दे ही रही है, तब ओवरसीज वालों की बारी है, हमें अपने मुल्क के लिए कुछ करना है, इमरान खान ने कहा है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को कम से कम एक हजार डॉलर डॉनेट करना चाहिए, इच बर्जन, ले डैम्स नहीं बन सकते हैं, यार क्या इशू है, पिछली गवर्मन्स ने घंटा कुछ नहीं किया, डैम्स क्या बनाने थी, उन्होंने अपने महल बनाए है, अवाम खोड ठेंगा दिखाए है, और किसी ने डैम्स की बात तक नहीं की, और अब जब कोई डैम्स के लिए जियानी कार बैट के कह रहा था कि मरान खान अब क्या फंड्स लेके डैम्स बनाएगा, भीक लेके डैम्स बनाएगा, नहीं तो क्या कर्ज लेके डैम्स बनाएगा, हमें क्या आदत होगी है कि हमारे सरों पर कर्स चड़ते जाएं तो हमारी रोटी हजम होनी है, खुद जि में कुछ उखाडा नहीं लोगों ने और किसी को कुछ करता देख के लिए डाइडिया शुरू हो जाता है अबे निकलो यहां से नहीं देने फंड्स तो मत दो भाड में जाओ ऐसा ही अगर यार सारे पाकस्तानी फंड्स देना बंद कर देना ये कहके कि ये तो हमारा काम ही नहीं है डैम्स फंड्स से नहीं बनते हम क्यों दे पैसे तो पते है क्या होगा कुछ सालों के बाद अल्ला ना करे पानी खतम हो जाना है फिर कहत से मरतेवे लोगों को देख कर कहना कि हाँ ठीक किया था डुनेशन्स ना देकर हमारा काम थोड़ी था डैम्स बनाना हम क्यों पैसे देते हैं मरना तो हमने ये ना घर तो हमारे ही खराब हो रहे हैं खैर है पैसे तो बजगे ना तमाम उन उफेंड़ेड लोगों से गुजारिश है जो कहती है कि ये वाले काम हमारे टेक्सिस पर हो लेकिन या फिर ये भी तो बताओ कि कितने फीसद अवाम टेक्सिस देती है और कितनी पहली गवर्मेंट्स ने उस थोड़े बहुत पैसे से भी मुल्क के बारे में सोच है अब यही एक उप्शन बचता है बजाए कि कर्स लेने के लिए लूर लूर फिरा जाए और फिर पाकिसानियों पर मजीद कर्स चढ़ाया जाए हम अपने घर के मसले खुदी सौफ कर लेते हैं और अगर तुम्हारे नस्दीग फंड लेने से जादा ठीक आइडिया कोई और है तो बताओ यार कोई हल है या बस बोंगी छोड़े और टेंशन हासिल करने के लिए ऐसी रूटी बाते कर रहे हो तो छोड़ो यार कोई काम करो खुदा दा हौस्ता है तो हनूँ कुछ अच्छा नहीं बोल सकते हैं तो बिल्कुल ही मत बोलो और अगर बात रहेगी ओवरसीज पाकिसानियों की तो यार मुझे पता है कि बाहर रहकर कमाना कितना ओखा काम है कभी कबार तो अपने खाने तक के लिए पैसे नहीं बचते हैं और मुझे पूरा पूरा यकीन है कि अमरान खानी ओफरिक्स एप नहीं करेंगे तो खालिद मली को अगर वाकी पाकिसान से प्यार हुआना तो वो हेलिकॉप्टर के पैसे डैम फंड्स में जबमा करवा देंगे और होना भी ऐसा ही चाहिए तो चलो मेरे पाकिसानियों मिलकर काम करते हैं जो भी हो सके जितना भी हो सके जरूर करो वरना फ्यूचर बहुत मुश्किल हो जाएगा अब ये वीडियो देखने के बाद अगर तुमने अभी तक डूनेशन नहीं दी तो जरूर दो हमारा अपना मुलक है हमारा अपना घर है नुकसान होगा तो हमारा ही होगा नुकसान होने से बचा लेते हैं मुलको और दौा करते हैं कि अल्ला हमारी मदद करें और जाते जाते मुझे भी बता दो कि तुमने डूनेशन दी है तो कितनी दी है और अगर नहीं दी तो फारण दो आज का कॉमेट यार जो मैंने लिया एपनी लास्ट वीडियो से वो है डीमन 99 का कि वल्ला अभी तक टेलिफुन वाला एड याद है और सूपर वाला गाना तो मैं अभी भी सुनता हूँ यूट्यूब पर सर्च मार के इतना एपिक गाना कभी नहीं आएगा इप इस दुनिया में यार आई अग्री पर सर्च मार के कभी भी स्पेशली गाना नहीं सुना मैंने वैसे ही बड़ा हिव्ज हो गया है और वैसे भी बस गाना ही अच्छा इसका बिस्किट तो फारी की हो गया है साइस भी छोटा हो गया और प्राइस भी बढ़ गई है यह थी यार मेरी आज की वीडियो उमीद है कि अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा इसका उसके लावा यार मेरी लास्ट वीडियो यह रही यहां देखो सब्सक्राइब यहां करो और मेरा सेकंड चैनल है गोल रोटी उसको भी यहां सब्सक्राइब करो अगली वीडियो कौनसे टॉपिक पर होनी चाहिए मुझे यह भी बताओ और मैं मिलती हूँ तुमसे दो दिनमाद एक नई वीडियो के साथ इस विडियो बस्तुमसेट पाकिस्टां फर मों इंपिंशन अगाय प्लीस काट प्लीस काहँ आग प्लीस्टिटों